दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं हमारे BTS member की जो schedule होती है वो कितने ज़्यादा busy होती है इसके साथ ही उन्हें अपने busy schedule होने के वज़े से काफी ज़्यादा travel भी करने पड़ती है इसके साथ ही उनकी जो traveling होती है वो काफी ज़्यादा long distance की होती है और उन्हें अपने लॉंग फ्लाइट के वज़े से काफी टाइम प्लेन में ही बिताना पड़ता है जिस वज़े से हमने काफी पर BTS मेंबर को फ्लाइट में ही अपने कामों को करते वे देखा है और जहां दुनिया भर में इतनी सारी BTS आर्मीज है वही एक फ्लाइट अटेंडेंट भी BTS फैन थी और उनके साथ एक ऐसी इंसिडेंट हुई जो कि उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था और इस इंसिडेंट को उन्होंने सभी के साथ शेर भी करा था और इसे जानने के बाद काफी सारी BTS आर्मी भी फ्लाइट अटेंडेंट बनना चाने लगी थी दोस्तों ये बात तब की है जब BTS मेंबर लॉस अंजलेस जा रहे थे अपने वर्ल्ड टूर के लिए उसी दोरान वो जिस फ्लाइट में लॉस अंजलेस जा रहे थे उसी फ्लाइट में एक फ्लाइट अटेंडेंट ऐसी भी थी जो BTS फैन थी और खासकर जीमिन की और जब उन्होंने अपने आखों के सामने जीमिन को देखा तो उन्हें बिलीव ही नहीं हो रहा था पर इसके साथ ही वो बहुत ही ज्यादा सैड भी हो गई थी क्योंकि वो जीमिन के इतने पास होते वे भी उनसे बात नहीं कर सकती थी नहीं वो उन्हें बता सकती थी कि वो उनकी कितनी बड़ी फैन है या फिर नहीं वो उनसे आटोग्राफ मांग सकती थी क्योंकि दोस्तो flight attendant को ये allow नहीं होता कि वो अपने customer से कुछ भी personal बाते कर सके या फिर उनसे कुछ भी मांग सके या फिर उनसे personal कुछ भी पूछ सके ये सब उनके crew regulation में allow नहीं होता जिस वज़े से वो बस सिर्फ जिमिन को देखी सकती थी जब भी वो उनके पास से गुजर रही थी पर वो अपने काम को लेकर बहुत ही जादा honest थी जिस वज़े से उन्होंने कोई भी rules को नहीं तोड़ा इसके साथ ही उन्होंने पूरा ध्यान रखा कि किसी भी members को किसी भी साथ ही प्लीन सेफली एले पहुँच जाती है और सभी प्लीन से उतर जाते हैं और सभी के जाने के बाद वो क्लीन और चेक करती है पूरे प्लेन को इसके साथ ही उन्होंने बताया कि सभी के सीट को चेक करते वे जब वो जिमिन के सीट के पास जाती है तो बहुत ही जोर से इसके साथ ही उन्होंने बताया कि प्लेर में जीमिन एक बुक पर रहे थे और उन्होंने खुद को ब्लैंकेट और पिलो से पूरी तरह कवर कर रखा था जिस वज़े से उनके सीट में क्लीन करने जैसा कोई भी चीज नहीं था बस उनका आटोग्राफ दिया हुआ एक पेपर होता है तो दोस्तों आपको ये इंसिडेंट जानकर कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूरी बताइएगा तो ये थी आज की वीडियो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्दी से हमारे के पॉप खबर फैमिली का हिस्सा बन जाए इसके साथ ही आप हमें इंस्टागाम पर फॉलो कर लें जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है अपना बहुत सारा ख्याल रखें मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो पे